अपलाई ओनलाइन फोल DSSB ओल्ड रिक्रूटमेंट हंज दोस्तो DSSB ये पुरानी भरती के लिए ओनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है लिंक एक्टिवेट हो गया है DSSB online.nic.in ओफिशल वेबसाइट पे लिंक एवलेबल है किस रिक्रूटमेंट की बात हो रही है और क्यों दुबारा से ओनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होई है इस रिक्रूटमेंट के लिए सारी जैनकारी बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर की जाएगी आप वीडियो को शुरू से लेके आखिल तक जरूर से जरूर देखे और DSSB से जुड़ी latest update सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस YouTube चैनल को जरूर से जरूर सबस्क्राइब कर लें तो ठीक है दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो दोस्तों इन से जुड़ी हुई update जानने के लिए हमें चलना होगा 29.02.2022 के notice की तरफ हंच दोस्तों 29.02.2022 को ये जारी किया गया था दोस्तों DSSB की तरफ से recruitment निकाली गई थी DAS grade 2 के लिए और ये आपको पता ही है DAS के लिए कोई भी graduate candidate आविदन कर सकता चाहें B.A.B.S.C.B. को उसने कर रखी हो पोस्ट कोड थी 99 और दोस्तों इनका एक्जाम DSSB की तरफ से 39.02.2014 को conduct कराया गया था उसके बाद 14.03.2013 को वो एक्जाम डेली गॉर्मेंट की तरफ से cancel कर दिया गया था हंची दोस्तों एक्जाम cancel हो गया था 2009 में recruitment आई 14 में tier 1 एक्जाम हुआ 16 में उस एक्जाम को cancel कर दिया गया और इसी तरह से कुछ केस वगएरा Supreme Court में भी चले थे इससे जुड़े हुए टोटल 61.278 कैंडिडेट के admit card जारी किये गए थे tier 1 एक्जाम के लिए जो की 26.09.2014 को conduct कराया था उसके बाद उसे cancel कर दिया गया था तो उसके बाद एक notice जारी किया गया 10.11.2023 को और online आविदन की प्रक्रिया दोबारा से शुरू की गई DAS grade to postcode 90 बटे 9 की 21.11.2023 से online आविदन की प्रक्रिया शुरू हो गई और आविदन करने की अंतिम्तिती 20.12.2023 है हंची दोस्तों आज 13 दिसम्बर है आविदन करने की अंतिम्तिती 20 दिसम्बर 2023 है पर इस recruitment के लिए सभी candidate आविदन नहीं कर सकते हैं मैंला fresh candidate आविदन नहीं कर सकते हैं ये 61.278 candidate ही आविदन कर सकते हैं तो देख लिजी अगर आपने DAS grade 2 का form भरा था 90.9 का आपके admit card भी जारी किये गए थे तो आप दुबारा से आविदन कर सकते हैं इस recruitment के लिए चाहें अब आपकी age ही क्यों न निकल गई हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता है अगर इन 61.278 candidate में से आप एक candidate हैं यहाँ पे क्लिक करके आप आविदन कर सकते हैं बाकी जो candidate आविदन नहीं कर पा रहे हैं किसी card was कोई issue है देखे The candidates who are unable to submit the online application for the postcode 90.9 may submit their representation along with relevant document at physical help desk counter at DASB before 5 p.m. on 20.12.2010 दोस्तों वो applicant जो unable है जो आविदन नहीं कर पा रही है वो अपना representation DASB के office में जाके जो भी help desk counter है वहाँ पे दे सकते हैं कब तक 20.12.2013 शाम 5 मुझे तक क्योंकि 20.12.2013 आविदन करने की अंतिम्ति थी है तो ठीक है दोस्तों यही जानकारी आप तक मुझे थी वीडियो के मादिम से वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें तो ठीक है आज अभी के लिए इतना ही फिर मिलते ही किसी नए वीडियो के साथ पर तक के लिए नमश्का